सुप्रीम कोर्ट ने इस देश के पत्रकार, खासकर टीवी एंकर को लेकर कहा है कि वो नफरत फैलाते हैं, वो एजेंडा चलाते हैं और वो इसके बदले में पैसा भी लेते हैं। खैर, जाति की बात चूंकि समझ में नहीं आएगी सुप्रीम कोर्ट को, क्योंकि जो एंकर है उसकी जो जाति है वही जाति सुप्रीम कोर्ट के जज की भी है, इसलिए उनको लग रहा है कि ये गोदी मीडिया है, ये पेड मीडिया है। मनु मीडिया उनको लगेगा जब इस देश के एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के भी सुप्रीम कोर्ट में जज बैठेंगे तब उनको पता चलेगा जाति है वो कभी जाति नहीं है। सोचिए, जितने भी ब्राह्मण समाज के लोग हैं, जितने भी बाभन टोला में रहने वाले लोग हैं, पत्रकार हों, नेता हों, अभिनेता हों, तीन परसेंट लोग हैं, उन्हीं को सबसे ज्यादा दर्द है। ढोल शूद्र गवार पशु नारी, ये सब ताड़ना के अधिकारी, जो तुलसी दुबे का लिखा हुआ जो ये चौपाई है, जो दोहा है, उसके खिलाफ जब लोग बोल रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ ब्राह्मण समाज के ही लोग क्यों भय खा रहे हैं। नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं National Dastak. एक ओबीसी हिंदू ने, जो हिंदू ही है, बोला कि भाई रामचरितमानस की कुछ चौपाइयां ठीक नहीं है, उसके खिलाफ न जाट हिंदू उतरा, न पटेल हिंदू उतरा, न गुर्जर हिंदू उतरा, न मराठी हिंदू उतरा। हमारे चैनल पर तो बाकायदा जाट, गुर्जर, पटेल, मराठाओं ने उसका समर्थन किया है, राजपूत भी नहीं उतरे, सिर्फ ब्राह्मण जो है वो तीन परसेंट उसका विरोध कर रहे हैं। इसका मतलब है कि जाति से और तमाम धार्मिक ग्रंथों से क्या इन्हीं को फायदा है? लगता तो ऐसा ही है कि इन्हीं की सत्ता है, बाकी लोगों का क्या धर्म के नाम पर शोषण हो रहा है? सवाल है कि सिर्फ तीन परसेंट लोगों का media, judiciary, college, university, bureaucracy, business पर कब्जा क्यों है? और जिस दिन ये संतानवे परसेंट लोग अपना हिसाब मांगते हैं तब ये उनको जाति के आधार पर शोषण करते हैं। ये सबसे बड़ा सवाल है। तो सोचिए, ये है प्रमोद, प्रमोद तिवारी। अब आगे अपने जातीय धंधे के बचाव में, इसे कहते हैं चोर चोर मौसेर भाई। एक हिंदुत्व की राजनीति, सोचिए, राहुल गांधी BJP को संघी कहता है, आरएसएस का हिंदुत्व कहता है, और जब कोई सवाल पूछ दे तो वही राहुल गांधी जगह जगह जनेऊ दिखाता है। तो ये आचार्य प्रमोद है, जाति से ब्राह्मण है, ये भी जो है वो सरेआम विरोध कर रहा है। सोचिए, लेकिन ये कभी भी किसी भी एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के खिलाफ जब अत्याचार होता है, एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी किसान हिंदुओं के खिलाफ, तब ये शख्स नहीं जगता है। सोचिए, एक और हिंदू के यहाँ छापे पड़ रहे हैं, मनीष सिसोदिया, राजपूत समाज से हैं, लेकिन चूंकि वो आरएसएस और BJP में फिट नहीं बैठते हैं तो उनके खिलाफ सीबीआई के छापे पड़े। मैं नहीं कह रहा हूं, SANJAYSINGH ने कहा है। और ये तस्वीर देखिए, टेलीविजन चैनल एजेंडे से संचालित, समाज में डाल रहे हैं दरार। सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में अगर कोई एससी एसटी ओबीसी मराठा जाट गुर्जर पटेल किसान होता, यहां तक कि राजपूत भी किसान होता, तो वो कहता कि ये मीडिया मनु मीडिया, ये पैसे से नहीं है। और नागपुर वाले बागेश्वर धाम वाला धीरेन्द्र शास्त्री का चमत्कारिक कार्यक्रम दिव्य दरबार होने वाला था, तभी एक समाज सेवी ने कंप्लेन कर दिया, वो नागपुर में एफआईआर दर्ज हुआ, वो भाग गए।
और जोशी मठ के लिए सरकार ने एडवाइजरी जारी की है। सोचिए, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये विनोद कापड़ी ने ट्वीट किया है। जोशी मठ को तबाह होने से बचाने की पहली कोशिश में सरकार ने अपनी सारी एजेंसियों को निर्देश दिए हैं कि जोशी मठ संकट से कोई भी जानकारी किसी भी मीडिया से साझा नहीं की जाए और न ही सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जाए। मतलब साफ है कि सरकार जो है वो मीडिया मैनेजमेंट के दम पर चल रही है। और नागपुर में बाबा बागेश्वर धाम वाले धीरेन्द्र शास्त्री का चमत्कारिक ढोंगी कार्यक्रम दिव्य दरबार होने वाला था, तभी प्रख्यात एक्टिविस्ट, सोचिए, तभी पर मानव डी ने, श्याम ने उनको चैलेंज किया, वो चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं किए, उनके खिलाफ केस दर्ज कराया, वो भाग गए। कहाँ है हिंदू धर्म और संस्कृति के स्वयंभू पहरेदार, कौन है बिल में जाकर छिपे हुए? सोचिए, बनारस में यमुना किनारे तंबू में मांस मछली का सेवन हो रहा है। मैं उसके पक्ष में हूं, मैं modi जी के इस काम के पक्ष में हूं। टूरिज्म हो, डेवलपमेंट हो, विकास हो, रोजगार मिले, लेकिन जो लोग धर्म के नाम पर मुर्गी वाले का दुकान बंद करा देते हैं, मटन वाले का दुकान बंद करा देते हैं, वो उनको भी बोलना चाहिए। और इसलिए मैं कहता हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujan मीडिया है। और सोचिए, आरटीआई, आरएस, एक शख्स ने आरटीआई लगाया आरएसएस के खिलाफ, उसके खिलाफ पुलिस ने केस दर्ज कर दिया, नोटिस भेजने लगे कि आओ पूछताछ करेंगे। वो बंदा हाईकोर्ट चला गया, हाईकोर्ट ने कि नागपुर बेंच ने पूछा है कि आखिर आरएसएस पर जानकारी देने से आपको दिक्कत क्या है। और ये है पत्रकारिता का एक संस्थान IIMC, Indian Institute of Mass Communication. वहाँ देखिए, अब वहाँ भी जातिवाद मनुवाद चरम पर है और लोग वहाँ सवाल पूछने पर भड़कते हैं। हमारे पुरखे इसलिए सबको पढ़ने का अधिकार नहीं देते थे, अब देख लो इन दो चार किताबें पढ़कर ये अपने हिसाब से धर्म अर्थ समझने लगे। अरे किताबें हमने लिखी है तो अर्थ भी हम ही को समझाने दो ना। ये भगत राम ने तंज किया है। और देश की सबसे बड़ी अदालत ने आखिरकार माना कि टीवी के कुछ एंकर समाज को भड़का रहे हैं और खास किस्म का एजेंडा चलाते हैं। शैक्षिक अधिकारों को छीनना तो आम बात है, यहाँ तो पाँच पाँच महीने में एफआईआर दर्ज नहीं होती और तेरह महीने तक जांच नहीं होती है। रामनारायण जी ने ट्वीट किया है। और सोचिए, पेंशन, पुरानी पेंशन स्कीम जो है वो हिमाचल में लागू हो गई है, लोग खुश हैं, लेकिन एक अखिलेश शर्मा नाम का एनडीटीवी का पत्रकार है, उसको इस बात से तकलीफ है। हेट स्पीच बड़ा खतरा है, ऐसा करने वाले न्यूज चैनल एंकरों के खिलाफ कार्रवाई करें, एनबीडीएसए में कामयाब। और सोचिए, सूर्य प्रताप सिंह आईएएस दिवंगत, अब ये लिबरल हैं, लेकिन जब ये कलेक्टर थे, शरद यादव के बारे में उन्होंने लिखा था कि उन्होंने मुझे धन्यवाद कहा था। एक वीडियो है जिसमें शरद यादव कह रहे हैं कि सूर्य प्रताप सिंह ने उस समय मुसलमानों मोहल्ले में लाठीचार्ज करवाया था और इसलिए मैं चुनाव हार गया। ये लल्लन टॉप के इंटरव्यू में उन्होंने कहा है। लेकिन अब सूर्य, ये जो सूर्य प्रताप सिंह जो है रिटायर्ड आईएएस, अब ये सोशलिस्ट हो गए हैं, समाजवादी पार्टी से टिकट चाहते हैं। मैं इसलिए कह रहा हूं कि जाति कभी जाति नहीं है, लेकिन वो राजपूतों में न्यायिक गुण होता है, ये देखा गया है, चाहे वो अर्जुन सिंह हो, बीपी सिंह हो या फिर सूर्य प्रताप सिंह हो, वो न्याय करने की क्षमता रखते हैं और वो देर सवेर सही न्याय के पक्ष में खड़े होते हैं। ये अच्छी बात है। और जाति जनगणना इसलिए भी जरूरी है, सोचिए जिलाधिकारी तिरसठ परसेंट जो है सवर्ण है, पुलिस कप्तान पैंसठ परसेंट सवर्ण है, बेसिक शिक्षा अधिकारी तिहत्तर परसेंट सवर्ण है। तो यूपी में सवर्ण समाज का जलवा। और इस शख्स की तस्वीरें देख लीजिए, ये मुस्लिम शख्स हैं, इनको चलती ट्रेन में स्कैब व्यापारी इन पर हमला किया गया, मारपीट किया गया और लोग कह रहे हैं कि क्या मोहन भागवत के इशारे पर हो रहा है। तो सोचिए, इस देश में आपने कभी सुना है कि किसी ब्राह्मण पर, किसी राजपूत पर किसी ने हमला किया हो? आखिर इस देश में एससी, एसटी, ओबीसी, माइनॉरिटी, अल्पसंख्यक समुदाय पर ही हमला क्यों होता है? इसके पीछे कॉन्स्पिरेसी कौन करता है, ये भी समझिएगा। और हेट स्पीच बड़ा खतरा, ये सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल है। सुप्रीम कोर्ट के जो गाइडलाइंस हैं, मैं इसीलिए कह रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस को आपको देखना चाहिए। और मैं इसलिए कह रहा हूं कि तमाम बड़ी खबरें जो सोशल मीडिया पर वायरल है, मैं आपके लिए लेकर आता हूं। एक बार चे ग्वेरा ने सोचिए कॉमरेड के बारे में एक तंज किया अमजद हसन ने। कॉमरेडों से पूछा गया जमीन दे दोगे तो दे देंगे, घर दे दोगे तो दे देंगे, पैसा दोगे तो दे देंगे, गधा दोगे तो सारे कॉमरेड उलट गए कि नहीं देंगे गधा, सवर्ण कॉमरेड। क्यों? उनके पास जमीनें नहीं थी, घर नहीं था, बस गधा था, लेकिन वो उसे नहीं देना चाहते थे। तो इसलिए मैं कह रहा हूं ये जो लेफ्टिस्ट सवर्ण है, गरीब होते हैं, लाचार होते हैं, बेबस होते हैं, बहुत खाया खाए होते हैं, और वो सिर्फ चित्त भी मेरी पट भी मेरे के लिए, एक भाई राइट हैंड है, एक भाई लेफ्ट हैंड बनते रहते हैं। इसलिए इस देश में जब तक पीड़ित समाज के लोग भागीदार नहीं होंगे सिस्टम में, तब तक आपको न्याय नहीं मिलेगा। रामचरितमानस पर सबके पोल पट्टी खुल रहे हैं, चाहे वो आरजेडी में हो, चाहे समाजवादी पार्टी में हो, किसी भी पार्टी के जितने सवर्ण नेता है, खासकर ब्राह्मण नेता हैं, वो रामचरितमानस के उस चौपाई के साथ बने हुए हैं जिसमें जातीय भेदभाव है। और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने YOGI सरकार पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगाया है एक पुराने पीआईएल के मामले में। और बिहार सरकार ने पांच वर्षों से जो लोग नहीं आ रहे थे ऑफिस, उनमें से अस्सी लोगों की नौकरियां खत्म की है। और सुप्रीम कोर्ट की फटकार का न्यूज चैनलों के नफरती एंकर्स पर कोई फर्क पड़ेगा, ये अजीत अंजुम ने सवाल पूछा है। और सोचिए, करनी सेना और ओबीसी महासभा आमने सामने, BJP के ओबीसी मुख्यमंत्री को करनी सेना के, के लोगों ने गालियां दी, <clears throat> उसके बाद उस पर एफआईआर दर्ज हुआ, उसको हरियाणा से गिरफ्तारी हुई है। कहा जा रहा है कि दो सवर्ण मंत्री, इसमें गृह मंत्री भी शामिल है, वो जानबूझकर गाली सुनवा रहे हैं। और जहां जहां भाजपा की सरकार नहीं है, वहां चित्रा त्रिपाठी बहुत अच्छी और खोजी पत्रकारिता करती है। तो सोचिए, टीचर से नफरत के नाम पर उन्होंने पूरा डेटा निकाल लिया। लोग पूछ रहे हैं कि BJP राज्यों के खिलाफ खबर कब चलेगी। और ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है मुसलमानों की, जिसमें कहा जा रहा है कि वो थाली में थूक रहे हैं, जबकि उनकी परंपरा में वो एक रस्म है। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा नफरत फैलाने वाले एंकर को हटाया जाए, चैनल पर भारी जुर्माना लगाया जाए। ये टीवी चैनल एजेंडा चला रहे हैं जिससे समाज में विभाजन पैदा होता है। ये वो खबरें हैं जो आपको कोई नहीं बताएगा। दशरथ रात राम मांझी को आज सब लोग याद कर रहे हैं, पहाड़ का सीना चीर कर रख देने वाले, आज उनकी जयंती है। और कल BSP सुप्रीमो MAYAWATI जी का जन्मदिन है।
और उसको, उस जन्मदिन को कल्याण दिन के रूप में देश भर में मनाया जाएगा, दुनिया भर में मनाया जाएगा। दुनिया भर में उनके फ़ैन फॉलोइंग हैं और ये भी सोशल मीडिया पर खबर है। और दक्षिण, दक्षिणपंथी हिंदू संगठनों ने अभी तक राखी सावंत के खिलाफ लव जिहाद की मुहिम नहीं चलाई है, ये भी खबर है। और राबड़ी संस्कृति की तरह ही एनपीएस बनाम ओपीएस पर भी बहस छिड़नी चाहिए। देखिए रेबड़ी संस्कृति, ये अखिलेश शर्मा है जो एनडीटीवी के पत्रकार हैं, इनको बड़ा दिक्कत है। और मुझे आरएसएस से जुड़े कुछ मित्रों ने बताया कि तुलसी रामचरितमानस में लिखा ताड़ना का अर्थ नजर रखना है, वो कह रहे हैं कि BJP पर नजर रखिए। modi शाह YOGI आरएसएस मनोज तिवारी सकल ताड़ना के अधिकारी। और जोशी मठ के बाद अब कर्णप्रयाग एवं टेहरी गढ़वाल में भी मकानों में दरार की खबरें आ रही हैं। खड़गे साहब ने ट्वीट किया है, लेकिन सरकार ने कहा है कि अब मीडिया रिपोर्टिंग नहीं होगी। मैं फिर कह रहा हूं, ये सरकार इवेंट मैनेजमेंट के दाम पर टिपकी हुई है। BJP के 14 गुंडों ने राजेंद्र वाल्मीकि पर एटा की खबर है, जहां हमला किया है, उनके साथ गाली गलौज की है और 3 लोग गंभीर रूप से घायल हैं। सूरज बौद्ध ने ट्वीट किया है। और अभी उत्तराखंड में चुनाव नहीं, वरना ये दलित हिंदू होता। आयुष कुमार ने कोशिश की तो हिंदुओं ने जलती हुई लकड़ी से पीटा। एक शेड्यूल कास्ट मंदिर में गया, उसको पिटाई हुई है। और 3000 साल से शिक्षा पर, धन पर एक तरफा राज करने वाले लोग आज दलितों पर, वंचितों से शिक्षा में कंपटीशन की बात कर रहे हैं। 100 साल के लिए इनको बिजनेस और पढ़ने से हट खाली रोक दिया जाए। जिनको 3000 साल तक इन्होंने रोक के रखा है, उसके खिलाफ इनको 75 साल में रिजर्वेशन से पेट में दर्द हो रहा है। इनको 100 साल तक सिर्फ एजुकेशन से और बिजनेस से दूर किया जाए, फिर इनकी स्थिति क्या होगी सोचिएगा। मध्य प्रदेश के शहडोल में एक 92 साल की महिला से रेप की खबर दर्दनाक खबर है। और बिहार के जो शिक्षा मंत्री है प्रोफेसर चंद्रशेखर, वो कमबैक नहीं करें और लगातार अपने ट्विटर के जरिए चित्रा हो या तमाम पत्रकार जो बभनटोली के ब्राह्मण पत्रकार हैं उन पर हमला बोल रहे हैं। चित्रा मैडम अपने शो में बता रही कि बिहार में स्कूल की बुरी दशा है, टीचर नहीं है, बिल्डिंग नहीं है। मैडम को BJP शासित राज्यों में ही पता करना चाहिए। और एक अच्छी खबर है, दलित आदिवासी प्रतिभाओं को ऊंचे पदों के लिए राजनीतिक संरक्षण की जरूरत है। एड गणे एडवोकेट गणेश मीना जी जो है राजस्थान हाईकोर्ट के जज बने हैं, बधाई हो। इसके लिए भी किरोड़ीलाल मीणा को बहुत पापड़ बेलने पड़े हैं, लोग बता रहे हैं। तो ये भी सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल खबर है। और इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujan मीडिया है। और बागेश्वर धाम वाला जो है वो अब फरार दिख रहा है। और आज शरद यादव पंचतंत्र में विलीन हो गए और पूरा देश उनको नमन कर रहा है, याद कर रहा है। ये तस्वीरें देखिए, सोशल जस्टिस के जो ये पुरोधा हैं उनकी तस्वीरें हैं। और इसलिए मैं कहता हूँ कि सोशल जस्टिस सोशल जस्टिस के लिए इन लोगों ने अपनी ज़िंदगी कुर्बान दी, उस लड़ाई को आपको भी आगे बढ़ाना पड़ेगा। तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं जो आज सोशल मीडिया पर वायरल है। और एमपी की विदिशा की सनी अली बनी एमपी विदिशा की सना अली बनी इसरो में साइंटिस्ट, पिता है ड्राइवर, मां को गिरवी रखने पड़े थे गहने। तो BAHUJAN समाज को अपनी बेटियों को पढ़ाने लिखाने पर खास योगदान देना चाहिए, तभी हर घर से कभी MAYAWATI कभी सना जैसे लोग निकलेंगे। और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है। और प्रधानमंत्री की जाति, तुलसीदास दुबे ने विभिन्न जातियों जिनमें आपकी जाति भी शामिल है के बारे में लिखा है। तो प्रधानमंत्री की जाति को भी रामचरितमानस में नीच कहा गया है। और इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि सोशल मीडिया सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया bahujanmedia है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। और कल BSP सुप्रीमो MAYAWATI जी का जन्मदिन है और पूरे देश और दुनिया में उनकी जन्मदिन को गरीब लोगों के कल्याण दिवस के रूप में मनाया जाता है। अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।